स्वागत है बच्चों आपका SelfStudy के इस चैनल में। और आज हम वर्ब का फिफ्थ फिफ्थ जो बेसिक लेक्चर है या फिर कहीं फोर्थ ही लिखना चाहिए था, मैंने वैसे ऐसे ही फिफ्थ लिख दिया। वर्ब की जो पार्ट थ्री है वो करने वाले हैं। इससे पहले हम वर्ब की जो लेक्चर है वो वर्ब पार्ट वन और वर्ब पार्ट टू ये हम कर चुके हैं। बेसिकली हमने इसके अंदर किया क्या है, थोड़ा बहुत आपको ब्रीफ मैं यहीं दे देता हूं। देखिए आज का इंपॉर्टेंट लेक्चर है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट लेक्चर है, क्योंकि आज बहुत कॉन्सेप्ट है सीखने वाले जो आज तक हमने किया है वर्ब में ही नहीं बल्कि जो आज तक जितनी वीडियोस हमने देख ली उसके अंदर हमने क्या देखा है कि नाउन, नाउन क्या होता है, हम किसी सेंटेंस में नाउन कैसे पहचानेंगे, इसकी वर्किंग क्या होती है, बेसिकली बेसिक बेसिक देखा है हमने। फिर हमने इसके बाद एडजेक्टिव देखा है कि एडजेक्टिव क्या होता है, इसकी वर्किंग हमने देखी है, कैसे हम जानेंगे कि किसी सेंटेंस के अंदर एडजेक्टिव क्या है। फिर हमने एडवर्ब को देखा है कि एडवर्ब क्या करता है, इसकी वर्किंग क्या होती है, इसके टाइप क्या होते हैं, इवन तीनों के टाइप, तीनों की वर्किंग हमने बाकायदा सेंटेंस में एग्जाम्पल के थ्रू चीजों को समझा है। फिर हमने वर्ब के बारे में जाना। वर्ब के बारे में हमने अब तक क्या जाना है कि वर्ब तीन काम करती है, डूइंग का, बीइंग का और हैपनिंग का। हैपनिंग का मतलब कोई काम अपने आप हो जाना, ये तीन काम करती है। फिर साथ ही साथ मैंने आप लोगों को वर्ब का एक टाइप और पढ़ाया था कि वर्ब जो होती है वो ट्रांजिटिव, ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव भी होती है। क्लियर? देखिए वर्ब ना बहुत हम अलग-अलग तरीके से बांट सकते हैं। हम जैसे डूइंग, बीइंग, हैपनिंग में बांट दिया, ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव में बांट दिया हमने वर्ब को। आज हम वर्ब को उसी तरीके से एक्टिव वर्ब और Passive Verb, इन तरीकों में हम इसको बांटने वाले हैं कि एक्टिव वर्ब क्या होती है, Passive Verb क्या होती है। अब यहां पर एक तरीके से समझो बेसिक का निचोड़ आने वाला है, बहुत उम्दा लेवल के कॉन्सेप्ट आएंगे यहां पर और एकदम बढ़िया लेवल के आ, क्या कहेंगे उनको एरर को हम सोल्व करने वाले हैं। इससे एरर कैसे सोल्व होते हैं, अब तक तो मैंने कोई भी एरर सोल्व करवाया ही नहीं, आज करवाने वाला हूं, क्योंकि मुझे लगता है कि इतना बेस मैंने आप लोगों का तैयार कर दिया है कि आप आसानी से जो एरर आने वाले हैं उनको कर पाएंगे ये लेक्चर समझने के बाद। ऐसा नहीं है कि अभी पहले ही एरर दे दूंगा, ये लेक्चर समझने के बाद। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। पहली यहां पर चीज लिखी हुई है, देखिए क्या है ये, थोड़ा सा ये ब्रीफ आइडिया मैं देता हूं कि आज हम करने में क्या वाले हैं। आज हम करने वाले हैं एक्टिव और Passive Verb का structure. Active voice, passive voice आपने सुना होगा। हम ये नहीं सीखने वाले कि एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस को डिटेल में, वो वाली चीज नहीं है। वर्ब के तौर पे ये कैसे यूज होता है हम वो चीजें देखेंगे, ठीक है। इसका एक बाकायदा लेक्चर होगा बहुत बढ़िया, एक्टिव एक्टिव को पैसिव में कैसे कन्वर्ट करेंगे, ये सारी चीजें स्टेप बाय स्टेप वहां सिखाऊंगा। लेकिन यहाँ थोड़ा बहुत मुझे स्टेप की जरूरत पड़ेगी, वो चीजें भी मैं आप लोगों को यहाँ पर क्लियर करवा दूंगा। ओके, आओ जरा एक्टिव वॉइस में आज तक जितने हमने सेंटेंस किए हैं, आज मतलब कि जितना मैंने आप लोगों को वर्ब का बेसिक अब तक करवा दिया है, अब तक का जितना करवा दिया है, उसके अंदर मैंने जितने भी सेंटेंस यूज किए हैं वो सारे के सारे एक्टिव वॉइस में थे, सारे के सारे एक्टिव वॉइस में थे, कोई भी पैसिव में नहीं था। मैं बताऊंगा कि हम पैसिव में क्यों जाते हैं, क्या रीजन है मेरा पैसिव में जाने का, और क्या क्या स्टेप होते हैं पैसिव में जाने के, वो सारी चीजें हम डिस्कस करने वाले हैं। क्लियर? यहाँ पे एक बार इसको रफ कर देते हैं। ओके, देखो जरा, अब तक जितना मैंने आप लोगों को कराया वो एक्टिव वॉइस था, और मैंने आप लोगों को बार बार ये भी बताया है कि सब्जेक्ट कौन होता है। सब्जेक्ट होता है डूअर, सब्जेक्ट होता है डूअर। क्लियर? यहाँ पे ऑब्जेक्ट कौन होता है, ये एक्टिव की बात कर रहा हूं मैं। ऑब्जेक्ट कौन होता है, एक्शन का रिसीवर, एक्शन का रिसीवर। क्लियर? यहाँ पे ये एक्टिव के अंदर होता है, एक्टिव के अंदर ध्यान रखना। अभी पहचानना बताएंगे कि पैसिव को कैसे पहचानेंगे। पैसिव में क्या होता है, पैसिव में उल्टा होता है, पैसिव में उल्टा होता है। पैसिव में जो सब्जेक्ट होता है वो एक्शन का रिसीवर होता है, इस चीज को ध्यान रखना, एक्शन का रिसीवर होता है। क्लियर? यहाँ पे जैसे मैंने लिखा भी हुआ है यहाँ पे, एक्टिव में, एक्टिव में, एक्टिव वॉइस के अंदर जो सब्जेक्ट होता है वो डूअर होता है, पैसिव में जो सब्जेक्ट होता है वो रिसीवर होता है। थोड़ा मुझे ऐसे करना चाहिए था इनको, subject doer, subject receiver passive के अंदर, ये चीज ध्यान रखना। अब थोड़ा सा उल्टी करके बात, उल्टा करके बात बोलते हैं इस चीज को, समझो जरा। अगर मुझे, अगर मुझे सब्जेक्ट को, अगर मुझे सब्जेक्ट को डूअर बनाना है, अगर मुझे सब्जेक्ट को क्या बनाना है, डूअर बनाना है, तो मैं वॉइस कौन सी लगाऊंगा, एक्टिव, या कहूं मैं वर्ब कौन सी लगाऊंगा, एक्टिव। अगर मुझे सब्जेक्ट को रिसीवर बनाना है तो मैं वर्ब कौन सी लगाऊंगा, पैसिव। क्लियर? वर्ब कौन सी लगाऊंगा, पैसिव। इस चीज को समझेंगे सर, हम कैसे जानेंगे कोई स्ट्रक्चर पैसिव में है या एक्टिव में, अभी उसके बारे में बात करेंगे। यहां देखिए, कोई भी सेंटेंस, कोई भी सेंटेंस एक्टिव में है या पैसिव में, इसकी पहचान कैसे होती है, ये देखिए, ये स्ट्रक्चर दे रखा है, ये स्ट्रक्चर दे रखा है। ये स्ट्रक्चर क्या कहता है, बी की फॉर्म प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। ये स्ट्रक्चर जब भी आप सेंटेंस में देखेंगे, जब भी आप सेंटेंस में देखेंगे, वहां समझ जाना वो जो सेंटेंस है वो पैसिव में है। सर ये बी की फॉर्म कौन सी होती है, ये देखिए यहां पे लिखी है is, am, are, be, was, were, been, being. ये आठ फॉर्म जो होती हैं वो क्या करती हैं, बी की फॉर्म होती हैं। और जब भी इनके बाद क्या आ जाए, प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म आ जाए, बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म आ जाए, ये स्ट्रक्चर क्या बना देगा, ये पैसिव का स्ट्रक्चर बना देगा। पैसिव में स्ट्रक्चर का मतलब यहां पर जो सब्जेक्ट होगा, यहां पर जो सब्जेक्ट होगा उसके ऊपर एक्शन हो रहा होगा, वो एक्शन का रिसीवर होगा। इसका ध्यान रखना, वो एक्शन का रिसीवर होगा। क्यों ये बात बोल रहा हूं ना, इससे बहुत बढ़िया एरर करवाने वाला हूं आपको, एकदम लॉजिक के साथ।
इतनी चीज क्लियर हुई। फिर से देख लेते हैं, इसको एक बार रफ कर देते हैं सारा। देखिए एक्टिव में सब्जेक्ट कौन होता है, डूअर होता है। पैसिव में सब्जेक्ट कौन होता है, रिसीवर होता है। इस चीज को ध्यान रखना है। पैसिव की पहचान क्या होती है, बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म। सर बी की फॉर्म कौन सी होती है, ये देखिए बी की फॉर्म मैंने सारी लिख रखी है, आठ फॉर्म होती है बी की। क्लियर। आज तक जितना हमने देखा है इज एम आर के साथ हमने वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी वाले स्ट्रक्चर देखे हैं, लेकिन ये वाला एक स्ट्रक्चर जो होता है ना बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये जो बनाता है ये पैसिव बनाता है। ओके, इतनी चीज क्लियर होगी होगी। आओ जरा एक एग्जाम्पल के थ्रू समझो जरा। Amit broke the chair, Amit broke the chair. मैंने यहां पर अमित ही लिखना था, अजय गलती से लिख दिया मैंने, अमित यहां पे लिख लेना, ठीक है। अभी समझेंगे, एक, एक बार एक मिनट यहां पर करते हैं। अमित ब्रोक दी चेयर, इस सेंटेंस को अगर मैं ब्रेक करने की बात करूं, इसका एक्सरे करेंगे, शुरुआत कैसे करते हैं, वर्ब से। ये रही वर्ब। फिर से सर वर्ब कैसे पहचानेंगे, वर्ब कैसे पहचानेंगे जिसकी तीन फॉर्म होती है। अब तो मुझे लगता है कि मैंने आप लोगों का बेसिक इतना करवा दिया, आप वो पहचान सकते हैं। या फिर ऐसे समझो जिसकी तीन फॉर्म होती है और जो एक्शन को रिप्रेजेंट कर दे भैया, एक्शन को रिप्रेजेंट कर दे। क्लियर। यहाँ पे अमित ब्रोक दी चेयर, इसमें वर्ब क्या है, देखिए ब्रोक। कैसे जाना, ब्रेक ब्रोक ब्रोकन, तीन फॉर्म होगी यहाँ पे। एक्शन क्या हो रहा है, तोड़ने का। क्लियर। यहाँ पे एक्शन क्या हो रहा है, तोड़ने का। किया किसने, अमित ने किया। किया किसने, अमित ने। तो ये बनेगा सब्जेक्ट और ये क्या है, नाउन। नाउन में भी क्या है, प्रॉपर। क्लियर। यहां पे सर ये एक्टिव में है या पैसिव में, ये एक्टिव के अंदर है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर ये वाला स्ट्रक्चर नहीं है। यहां पर देखिए जरा, ये तो वर्ब की सेकंड फॉर्म है। सर मुझे नहीं पता ये वर्ब की सेकंड फॉर्म कैसे लगती है, उसको भूल जाओ तुम। अभी जितना कह रहा हूं ना उतना ध्यान रखो। मैं कह रहा हूं ये वर्ब की सेकंड फॉर्म है, ये वाला स्ट्रक्चर नहीं है ना यहाँ पे, ये वाला स्ट्रक्चर नहीं है, तो ये एक्टिव के अंदर है। एक्टिव में सब्जेक्ट कौन होता है, डूअर होता है। ये इस एक्शन का डूअर ये रहा सब अमित। क्लियर। यहाँ पे अमित ने तोड़ा, क्या तोड़ा अमित ने, चेयर तोड़ा। अमित ने क्या तोड़ा तोड़ा भैया, चेयर तोड़ा, तो ये ऑब्जेक्ट बनेगा, ये रिसीवर होगा ना एक्शन का, नाउन है, कॉमन है। क्लियर। यहाँ पे द आर्टिकल होते हैं। इतनी चीज क्लियर होगी। ओके, अब इस सेंटेंस को, इस सेंटेंस को हम क्या बनाएंगे, हम पैसिव बनाएंगे। देखिए जितना हमने देखा हुआ है या सीखा हुआ है पैसिव एक्टिव के बारे में, मुझे लगता है कि बच्चे ने सुना हुआ जरूर होता है। और एक ये बात जरूर सुनी होती है कि एक्टिव के अंदर ये होता है ना, एक्टिव के अंदर ये, एक्टिव के अंदर ये होता है, इसको जब पैसिव में लेके जाना हो, इसके जब पैसिव में लेके जाना हो तो क्या करो भैया, जो एक्टिव में ऑब्जेक्ट होता है उसको पैसिव में सब्जेक्ट बना दो, और एक्टिव में जो सब्जेक्ट होता है उसको पैसिव में ऑब्जेक्ट बना दो, और यहां पर वो वर्ब लिख दो, ये वाला स्ट्रक्चर लिख दो। क्लियर। यहाँ पे ये बात हमने देखी हुई है। आज हम इसको बड़ी डिटेल से करने वाले हैं कि ये ऑब्जेक्ट नहीं होता यहां पर भैया, यहां अगर ऑब्जेक्ट लिख देंगे तो गड़बड़ क्या आ जाएगी। देखो जरा यहां पे एक बार यहां आते हैं, ये सब्जेक्ट हो गया, ये वर्ब होगी, ये ऑब्जेक्ट हो गया, इतनी चीज क्लियर। इसको मुझे एक्टिव से पैसिव में लेके जाना है। ये एक्टिव है, यहां लिखता हूं मैं, ये एक्टिव है, इसको मुझे किस में लेके जाना है, पैसिव में लेके जाना है, ये पैसिव है। अभी समझाऊंगा मैं ये कैसे आए हुए, आप बस सुनते चलो। इसको मुझे पैसिव में लेके जाना है। दो दो कंडीशन आपको ध्यान रखनी है, दो कंडीशन ध्यान क्या रखनी है, एक्टिव से एक्टिव से पैसिव में जाते समय, एक्टिव से पैसिव में जाते समय आपको दो चीजें को ध्यान रखना है। पहली टेंस, पहली टेंस, टेंस चेंज नहीं होना चाहिए। सर मुझे टेंस के बारे में पता नहीं, अभी जितना बताऊंगा उतना ध्यान रखना। टेंस तो मैंने करवाया नहीं ना, तो मैं बहुत नॉर्मल से बाकायदा मैं बताऊंगा कि टेंस कौन सा है यहाँ पे, ठीक है। टेंस चेंज नहीं होने चाहिए, टेंस सेम रहना चाहिए, क्लियर यहाँ पे। दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट है, मीनिंग चेंज नहीं होना चाहिए, मीनिंग भी वही सेम होना चाहिए, क्लियर हुआ। एक्टिव से पैसिव जाते समय ये दो चीजें बहुत ध्यान रखनी है, टेंस सेम होना चाहिए, मीनिंग सेम होना चाहिए। जरा देखो यहाँ पे अमित ब्रोक द चेयर, ये टेंस कौन से में है, ये है we to लगा हुआ है, तो ये पास्ट सिंपल के अंदर है, पास्ट सिंपल के अंदर है। टेंशन मत लो कि सर मुझे नहीं पता पास्ट सिंपल का, मैं कह रहा हूं ना पास्ट सिंपल है, अभी मान लो पास्ट सिंपल है, मैं करवा दूंगा आप लोगों को जब हम टेंस पे जाएंगे, क्योंकि मुझे इतनी रिक्वायरमेंट नहीं है ना यहाँ पे टेंस की, इतनी रिक्वायरमेंट नहीं है, इसलिए मैं वो सारी डिटेलिंग मैं यहाँ नहीं कर रहा हूँ। ये चीजें मैं करवाऊंगा, बाकायदा रीजन दूंगा, पास्ट क्यों कहते हैं, फ्यूचर क्यों कहते हैं, हेल्पिंग वर्ब क्यों आती है, क्या चीजें होती हैं, बाकायदा बहुत बढ़िया सुंदर से आप लोगों को वो समझाऊंगा। अभी ये समझ लो ये we to है और ये यहाँ पर है पास्ट सिंपल, पास्ट सिंपल हो गया, ठीक है, मेरी बात समझ में आ गई। अब टेंस क्या है हमारे सामने, पास्ट सिंपल। मीनिंग क्या है जरा देखो, Amit broke the chair, Amit ने चेयर तोड़ी थी, अमित ने चेयर तोड़ी थी, ओके, ये एक्टिव है। अब इसको पैसिव में लेके जाएंगे। पैसिव का रूल क्या है जो हमने पढ़ा हुआ है भैया, जो ऑब्जेक्ट होता है एक्टिव के अंदर, जो ऑब्जेक्ट होता है एक्टिव के अंदर उसको क्या बना दे, एक मिनट जरा मैं इसका कलर चेंज कर लें थोड़ा सा, एकदम सुंदर सुंदर फीलिंग आ जाएगी हमको भी। अरे यार यार क्या कर रहे हो, हो जाओ जो, अरे यार एक मिनट एक मिनट, ये थोड़ा सा ना pointer pointer colour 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 का है इसका, अरे अरे ये रहा ये रहा, <laughs> थोड़ा सा टाइम लग जाता है, ऐसे मेरे पास कोई शॉर्टकट की नहीं है वरना मैं उससे कर लेता। ओके आओ जरा, क्योंकि क्या है ना रेड रेड हो रहा है यहाँ पे, थोड़ा उसके ऊपर मैं मार्क करूंगा तो प्रॉब्लम हो रही है। तो सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट, तो यहाँ देखिए जरा ये ऑब्जेक्ट है, इसको सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक्टिव के अंदर सब्जेक्ट बना देंगे। तो देखिए जरा ये ऑब्जेक्ट है, ये पूरा पूरा ऑब्जेक्ट होता है, ठीक है, ये ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट उठा के मैंने क्या रख लिया, यहाँ पे रख लिया, ये यहाँ पे पैसिव बनेगा, पैसिव में क्या जाएगा, ये सब्जेक्ट बन जाएगा, क्लियर यहाँ पे। अब जरा अमित, अमित हमने क्या देखते हैं, सब्जेक्ट होता है, सब्जेक्ट को उठा के पैसिव में ऑब्जेक्ट बना दो, तो रुक जाओ भैया, ये अमित को उठा के मैंने ये बना दिया यहाँ पे ऑब्जेक्ट, क्लियर। एक बार ये अमित ही समझ लो इसको, क्योंकि मेरे से गड़बड़ होगी, मैंने अमित एक जगह अमित लिख दिया, यहाँ अजय लिख दिया मैंने, तो मेरी मिस्टेक है, मेरी मिस्टेक है, ऐसा नहीं है कि सर ये कोई सेंटेंस तो है, वही सेंटेंस है, सेम टू सेम वही मिस्टेक है, बस नाम की गलती होगी मुझसे। ओके ये अमित लिख लिया हमने यहाँ पे, इसको भी भूल जाओ एक बार, ठीक है, इसको भी भूल जाओ, ठीक है, ये दो चीजें भूल गई। अब जरा आओ, द चेयर वाज ब्रोकन, अमित, ये ठीक है, हमने यहाँ पर क्या कर लिया, सब्जेक्ट था उसको क्या बना लिया यहाँ पे, ऑब्जेक्ट बना लिया यहाँ पे। समझ में आ गई, इतनी चीज क्लियर हुई। स्ट्रक्चर पे आओ जरा, यहाँ पे स्ट्रक्चर क्या करना है, बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म रखनी है। पहले तो देखो यहाँ पे वर्ब, वर्ब कौन सी है, ये रही वर्ब ब्रोक, इसकी थर्ड फॉर्म क्या होती है, ब्रोकन, ये लगा दी हमने वर्ब की थर्ड फॉर्म। इतनी चीज क्लियर होगी वर्ब की थर्ड फॉर्म। अब हमारे पास रिक्वायरमेंट क्या रहेगी, इस बी की फॉर्म का रिक्वायरमेंट रहेगी। बी की फॉर्म हमें यहां पर रखनी है, बी की फॉर्म ऐसी रखनी है, जरा ध्यान रखना। देखो ये जो ब्रोकन है ना वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये टेंस डिसाइड नहीं करती है, ये टेंस डिसाइड नहीं करती है, इतना ध्यान रखना। ये टेंस डिसाइड नहीं करती तो लेकिन we to तो टेंस डिसाइड कर देती है, लेकिन वर्ब की थर्ड फॉर्म क्यों डिसाइड नहीं करती, क्योंकि रीजन ये होता है, ये पास्ट सिंपल, पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर तीनों के अंदर वी थ्री वी थ्री आ रही होती है। उसके साथ हम हैज हैव लगाते हैं, उसके साथ हम हैज हैव लगाते हैं, उसके साथ हम हैड लगाते हैं, तो इससे ये पता चलता है ना ये परफेक्ट होता है। ठीक है, अभी यही होता है ना सर, हमें नहीं पता सर ये क्या करवा रहे हो, थोड़ा सा इसमें कंफ्यूजन हो रही है, तो ये इसलिए मैं इसको रफ कर देता हूँ। क्लियर। अभी ये चीजें मत जाओ, ये समझो ये वी थ्री जो है ये टेंस नहीं बताती है। क्लियर, यहाँ पे टेंस नहीं बताती है, इसका जिक्र हम या फिर डिटेल से बहुत अच्छे से करेंगे। ये वी थ्री आ गई यहाँ पे, ओके। अब सर वी थ्री तो हमने लिख दी, वर्ब की थर्ड फॉर्म ने लिख दी। बी की फॉर्म, बी की फॉर्म वो रखनी है जो ये टेंस था ना वो टेंस बना दे, सेम टेंस था किसमें, पास्ट सिंपल में, तो वी थ्री की भी, अ, यहाँ पर भी ऐसी फॉर्म रखनी है हमें जहां पर पास्ट सिंपल ही बना दे। जरा यहां पर देखो जरा, क्या हम इज एम आर रख सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं रख सकते, बिल्कुल भी नहीं रख सकते, क्योंकि ये फर्स्ट फॉर्म होती है और फर्स्ट फॉर्म प्रेजेंट को बताती है, तो ये तो आ नहीं सकता। आओ जरा बीन रख दें, बीन तो भैया थर्ड फॉर्म होती है, बीन थर्ड फॉर्म होती है, ये भी नहीं आ सकता। अरे बीइंग वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी की हमें क्या रिक्वायरमेंट है यहाँ पे, तो बच्चा ये, ये होती है सेकंड फॉर्म, और सेकंड फॉर्म क्या बताती है, पास्ट बताती है, यानी ये पास्ट है, ये पास्ट है। अब यहां पर इतनी तो समझ मुझे लगता है कि बच्चे को होगी, वो जो है वो सिंगुलर के साथ और वर जो है वो प्लूरल के साथ आता है। चेयर क्या है, सिंगुलर है, तो इसके साथ क्या लगाऊंगा, वोज लगाऊंगा। क्लियर हुआ यहाँ पे? स्टेप ध्यान रखना है। सब्जेक्ट को हमने रखा, इसके सॉरी ऑब्जेक्ट को हमने रखा सब्जेक्ट की जगह, वर्ब क्या बना दी हमने, वी थ्री। टेंस क्या था, सिंपल था, पास्ट सिंपल, उसकी जगह हमने रख दिया वोज। क्लियर। और ये देखो जरा, अब आओ जरा, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। अमित को हमने यहां रख दिया एज ए ऑब्जेक्ट, जो हमने पढ़ा है, जो हमने पढ़ा है। ये बाय क्यों लगाते हैं, अभी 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 क्लियर कराऊंगा ये बाय क्यों लगाते हैं, क्या रीजन है बाय लगाने का। देखिए जरा, ये नाउन है, प्रॉपर है, सेम वही चीजें तो है, ये नाउन है यहाँ पर, ये चेयर, चेयर नाउन है, कॉमन है, क्लियर, ये वही सेम टू सेम चीजें तो है। अब देखिए the chair was broken Amit. अब अगर अमित को आपने ऑब्जेक्ट बना दिया, देखिए प्रॉब्लम क्या आती है, प्रॉब्लम क्या आती है, अगर आपने अमित को ऑब्जेक्ट बना दिया तो इससे प्रॉब्लम क्या आती है, मैं आपके सामने रख रहा हूं। देखिए जरा, ऑब्जेक्ट क्या काम करता है, ये सॉरी नाउन क्या काम करता है, नाउन जो है देखिए सब्जेक्ट बनने का, ऑब्जेक्ट बनने का, प्रीपोजिशन ऑब्जेक्ट बनने का, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनने का और ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनने का, ये पांच काम करते हैं। ये चीजें मैं पढ़ा चुका हूं, पहले वाली वीडियो देखिए तब आप लोगों को पता चलेगा कि काम क्या करता है। फिर भी देखिए अब जो नाउन होता है वो पांच काम करता है सब्जेक्ट बनने का। एक एक करके डिस्कस करेंगे इस चीज को। क्या ये सब्जेक्ट बन सकता है अमित? देखिए अगर अमित को आपने ऑब्जेक्ट बनाया तो प्रॉब्लम देखना क्या आएगी। अगर आपने इसको ऑब्जेक्ट बनाया तो मैंने अभी यहां लिखा था ना, सॉरी मैंने रफ कर दिया, मैं यहां लिखता हूं। देखिए ऑब्जेक्ट कौन होता है, अभी थोड़ी देर पहले मैंने जब क्लास ये स्टार्ट की थी तो मैंने आपको बताया था ऑब्जेक्ट वो होता है जो एक्शन का रिसीवर होता है। अगर आपने इसको ऑब्जेक्ट रखा, अगर आपने इसको ऑब्जेक्ट रखा तो ये तो एक्शन इसके ऊपर हो जाएगा भैया, ये इसके ऊपर हो जाएगा एक्शन। अमित, ये इस चेयर ने इस अमित को तोड़ दिया, मतलब ये बन जाएगा, गलत मतलब बन जाएगा। मतलब, मतलब मुझे बनाना क्या है, ये जो एक्शन है मुझे इसके ऊपर करवाना है, इसके ऊपर एक्शन करवाना है। अब ऑब्जेक्ट रखोगे तो ऑब्जेक्ट की तो परिभाषा यही है ना कि मैं ऑब्जेक्ट बनूंगा तो मुझे क्या बनाओ, क्या कहते हैं, एक्शन का रिसीवर बनाना पड़ेगा। एक्शन का रिसीवर इसके अंदर पैसिव के अंदर तो सब्जेक्ट होता है। इतनी चीज क्लियर। अब जरा देखिए पांच काम करते हैं नाउन सब्जेक्ट बनने का। क्या हम इसको सब्जेक्ट बना पाएंगे? बिल्कुल भी नहीं बना पाएंगे क्योंकि ऑलरेडी सब्जेक्ट आ चुका है। सर क्या एक ही सेंटेंस में एक ही सब्जेक्ट आएगा? ऐसा नहीं है। आप एक काम करिए ना, सब्जेक्ट और वर्ब का पेयर लगा दीजिए, तब एक बार और सब्जेक्ट लिख दीजिए। क्लियर? यहां पर कहां है पेयर? तो ये सब्जेक्ट नहीं हो सकता। ऑब्जेक्ट, अभी मैंने क्या कहा, अगर आप इसको ऑब्जेक्ट बनाते हो, अगर आप इसको ऑब्जेक्ट बनाते हो तो प्रॉब्लम ये आती है, ये एक्शन का रिसीवर बनने की कोशिश करेगा, इस ब्रोकन का रिसीवर बनेगा और क्या बनेगा, अमित को तोड़ा गया। भैया अमित ने चेयर तोड़ी है ना कि अमित को तोड़ा गया है, तो ये ऑब्जेक्ट भी नहीं बनेगा। प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट, इसको छोड़ते हैं एक बार। सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, अरे सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट तब बनता है जब ये बी की फॉर्म, बी की फॉर्म यानी ये जो आठ फॉर्म होती है, जब ये मेन वर्ब का काम कर देती हैं तब आता है सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट में नहीं है। ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, अरे भैया पहले ऑब्जेक्ट तो लेके आओ ना, तभी ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनेगा। ऑब्जेक्ट आया नहीं, ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट कहां से लगा देंगे? तो ये चार काम तो कर ही नहीं रहा, बचा एक। देखिए यही रीजन होता है कि यही रीजन होता है इसके पहले ये बाय प्रेपोजिशन लगाई जाती है, ये बाय प्रेपोजिशन लगाई जाती है, यही रीजन होता है क्योंकि ये बाय जो होती है ये होती है प्रीपोजिशन, और प्रीपोजिशन के बाद आते हैं उसके ऑब्जेक्ट, ये बनाएंगे हम प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट। क्लियर? यहाँ पे ये ऑब्जेक्ट बनाने से दिक्कत क्या है आपके सामने चीजें मैंने बता दी, इसलिए यहाँ पे बाय प्रीपोजिशन लिखनी पड़ती है। और मैंने आप लोगों को बार बार यह बात बोली है कि प्रीपोजिशन आएगी और प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट आएगा, और इनका और इनका किसी भी वर्ब से कोई भी लेना देना नहीं होता, ये जस्ट इंफॉर्मेशन ऐड करने के काम आती है। क्लियर? इस सेंटेंस का मीनिंग क्या हुआ, चेयर को तोड़ा गया अमित के द्वारा, यानी ये जो तोड़े जाने का काम था मुझे इस चेयर के ऊपर कराना था, एक्शन का रिसीवर बनाना था, तो यहां पर मैंने लिख दिया, यहां पे ये वाले स्ट्रक्चर को यूज कर लिया। इसमें सब्जेक्ट कौन होता है, एक्शन का रिसीवर होता है। क्लियर? इतनी सारी चीजें उम्मीद करता हूं आप लोगों को समझ में आ गई होंगी। मैंने अपना बेस्ट देने की कोशिश की है यहाँ पे, फिर भी अगर नहीं आए तो कमेंट है भैया, कमेंट सेक्शन ओपन रहता है, तो जाकर कमेंट करो, बताओ कि क्या चीजें समझ नहीं आई थी सर दोबारा से बताओ, या फिर वीडियो तो भाई आप अनलिमिटेड बार मतलब बैक करके देख सकते हो, जितनी बार देख सकते हो, कोई भी इसके ऊपर चार्जेस नहीं है, कोई व्यूज काउंट नहीं हो रहे, बल्कि मेरे तो बढ़ ही रहे हैं। क्लियर? यहाँ पे तो शेयर कर देना, साथ ही साथ मैंने प्रमोशन भी कर दी। ओके, आओ भाई यहां पर आओ, मोहन प्लेज क्रिकेट, इसका मुझे पैसिव बनाना है। अभी क्या करना है आपको, ये Mohan broken it, Rahul वो सॉल्विंग द क्वेश्चन। अभी आप करना क्या है, अरे यार गड़बड़ होगी, यहाँ पर मोहन हैड या हैज कर देता हूं, मोहन हैज, हैज कर लो यहाँ पे, मोहन हैज ब्रोकन इट, गलती से देखिए मेरे, मेरी ही गड़बड़ होगी यहाँ पे, मोहन हैज ब्रोकन इट है यहाँ पे, क्लियर यहाँ पे। तो एक काम करना है, वीडियो पॉज करनी है, देखिए जो कह रहा हूं ना वो करना पड़ेगा, वरना ये जो चीजें आप टाइम इन्वेस्ट कर रहे हो ना, भले कहते हैं ना कि सर मेरे पैसे नहीं लग रहे, पैसे नहीं लग रहे तो मैं फ्री देख रहा हूं, तो फ्री में मेरा कुछ नहीं जा रहा, जा रहा है भाई, आपका टाइम जा रहा है, प्रीशियस टाइम जा रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए आप अगर अपना टाइम दे रहे हो तो जो मैं कह रहा हूं, अगर आपको ये चीजें सीखनी है तो जो कह रहा हूं वो करना पड़ेगा। वीडियो पॉज करिए, तीन ही सेंटेंस है, तीनों का आप पैसिव बनाने की कोशिश कीजिए, क्योंकि एक्टिव में लिखे हैं, इनको पैसिव बनाइए, क्लियर। तो आप एक काम करिए, वीडियो को पॉज करिए, ओके। चलिए उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने ये वीडियो पॉज की होगी और आपने बनाने की कोशिश की होगी। अगर नहीं बनाने की कोशिश की है ना, फिर तो यार देखो मैं भाषण नहीं देना चाहता, मैं लेक्चर नहीं देना चाहता। आई थिंक आप इतने मैच्योर हो चुके हैं, आप अगर ये वीडियो देख रहे हैं, आप कॉम्पिटिटिव की तैयारी कर रहे हैं, तो मुझे लगता है कि आप लोगों को जिम्मेदारी का एहसास है कि कितना मैच्योरिटी लेवल आप में आ चुका है। आप ये चीज समझ पाओ कि आपका टाइम खराब हो जाएगा। ओके, मैं भाषण नहीं दूंगा इसके ऊपर, आपने किया बहुत अच्छी बात, आप सीख के जाएंगे, नहीं किया तो आप ही जिम्मेदार हो उस चीज के। आओ जरा, मोहन प्लेज क्रिकेट, अगर मुझे इसको पैसिव बनाना है तो पहले तो इसको मैं ब्रेक कर लेता हूं। मोहन क्या है यहाँ पे, एक मिनट, वर्ब से आते हैं, वर्ब क्या है यहाँ पे, प्लेज है, ये वर्ब होगी। मोहन क्या है यहाँ पे, सब्जेक्ट है। प्ले व्हाट क्रिकेट, ये ऑब्जेक्ट है, नाउन है, फिर से बता देता हूं, प्रॉपर है, नाउन है, प्रॉपर है, क्लियर। इसको मुझे पैसिव में लेके जाना है, यहां पर मैं इसको पैसिव में लेके जा रहा हूं, ध्यान रखना। अब मैं पैसिव बना रहा हूं, इसका पैसिव बना रहा हूं तो क्रिकेट को क्या लिख दूं, सब्जेक्ट बना दूं यहाँ पे, ठीक है। क्रिकेट को मैं अभी बताऊंगा मैं सर ये क्यों कर रहे हैं, एक्टिव से पैसिव जाने का रीजन भी बताऊंगा मैं, अभी रीजन पे भी आते हैं, क्लियर। क्रिकेट को मैंने क्या लिख दिया यहाँ पे, सब्जेक्ट लिख दिया। मोहन को क्या लिखेंगे, मोहन को लिखेंगे बाय प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट। क्यों लिखेंगे, रीजन है ना, क्योंकि हमें ऑब्जेक्ट प्रेपोजिशन का बनाना है। अगर प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट नहीं बनाया तो ये वर्ब का ऑब्जेक्ट बन जाएगा। यही बार बार कह रहा था मैं, प्रीपोजिशन आते हैं, प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट आते हैं, उसका वर्ब से कोई लेना देना नहीं होता, यही रीजन होता है वो। यहां पर बहुत काम आती है वो चीजें, क्लियर। अब क्या करना है भाई, जो वर्ब है प्ले है, उसकी थर्ड फॉर्म लिखनी है। क्या लिख देंगे यहाँ पे, प्लेड, प्ले प्लेड प्लेड, ये वर्ब की होगी थर्ड फॉर्म। अब सेंटेंस क्या होगा, ये सेंटेंस क्रिकेट प्लेड, यहां पे तो ऐसा हो जाएगा ना, क्रिकेट खेलता है, क्योंकि यहाँ पे तो एक्टिव बना हुआ है, तो हमें ऐसा स्ट्रक्चर बनाना है, यहाँ पे बी की फॉर्म और रखनी पड़ेगी ताकि ये स्ट्रक्चर ऐसा बने कि ये जो काम है वो उसके ऊपर हो जाए, यानी इस एक्शन का रिसीवर ये सब्जेक्ट बन जाए। यहाँ पे कितनी चीज क्लियर होगी, ये प्रीपोजिशन है, ये प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, ओके। यहां पर हमें ऐसा स्ट्रक्चर रखना है कि ये सेम टू सेम, एक तो बी की फॉर्म रखनी है और स्ट्रक्चर भी ऐसा बनाना है कि जो ये बना था किसमें, टेंस में, ये है प्रेजेंट, प्रेजेंट सिंपल में, वो प्रेजेंट सिंपल ही रहे, टेंस भी चेंज ना हो, मीनिंग भी चेंज ना हो, ध्यान रखो जरा। अब कौन सा लगाएं, जरा देखो, प्लेज, ये क्या है, वर्ब की बेस फॉर्म, वर्ब की बेस फॉर्म क्या है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है यानी सिंपल है, प्रेजेंट सिंपल है। प्रेजेंट सिंपल में जरा देखो जरा, प्रेजेंट सिंपल में क्या मैं वॉज वर लगा सकता हूं? अरे सर पागल हो गए हो क्या, तो ये तो पास्ट में आता है, ये नहीं आ सकता। बीइंग थर्ड फॉर्म होती है, नहीं आ सकता। बीइंग आईएनजी क्यों ऐड करेंगे हम, तो ये बच्चा भैया इज एम आर बी। अब जरा एक एक करके, आई के साथ एम आता है, आर प्लूरल के साथ आता है, बी अभी मैं डिस्कस नहीं करूंगा, ठीक है, एक बार इसको भूल जाओ। तो बच्चा क्या इज, तो यहां पर क्या आएगा, cricket is played by Mohan. Clear हुआ? स्टेप बाय स्टेप चीजों को सिखाया है मैंने। अब यहां पर इसका मीनिंग क्या हुआ, इसका मीनिंग था मोहन क्रिकेट खेलता है, इसका मीनिंग क्या होगा, क्रिकेट मोहन के द्वारा खेला जाता है। सर हम कर क्यों रहे हैं ये चीजें कि मतलब एक्टिव से पैसिव जाने का रीजन ही क्या है कि आप तो कह रहे हो कि एक्टिव के अंदर और पैसिव के अंदर मीनिंग तो सेम ही रहता है, मीनिंग सेम रहता है, ठीक है, इसके अंदर टेंस सेम रहता है, तो रीजन क्या है, क्या रीजन है इसके अंदर, हम ये माथापच्ची कर ही क्यों रहे हैं, हम ये सीख ही क्यों रहे हैं, जब सारी चीजें हो रही थी, इससे काम चल रहा था, तो ये फालतू का लफड़ा कर ही क्यों रहे हैं हम। ओके जरा समझो इस चीज को। देखो इसी सेंटेंस को समझा देता हूं। Mohan cricket, Mohan plays cricket, Mohan cricket खेलते हैं। अब क्या है, इसको समझना, सिनेरियो दे रहा हूं आप लोगों को। आपके मोहल्ले में, आपके मोहल्ले में मोहन रहता है, मोहन रहता है और वो क्रिकेट खेलते हैं, ठीक है, आपके मोहल्ले में ऐसे। अब थोड़ा सा सिनेरियो एकदम ऐसे समझो कि मैंने पहले ही बता दिया, ये थोड़ा मजा किरकिरा कर दिया ऐसे समझो, ठीक है। एक बंदा है आपके सामने, अब मैंने पहले बता दिया, वो मुझे नहीं बताना था, बाय मिस्टेक मैंने गलती से वो बोल दिया, क्लियर, वो भूल जाओ, ऐसा समझो। मैं दूसरे एक सिनेरियो दोबारा से नया सिनेरियो तैयार करते हैं कि समझो आपके मोहल्ले में एक बंदा है, ठीक है, यहाँ पे लिख दिया मैंने बंदा, ये बड़ा बंदा, वो क्रिकेट खेलता है, वो क्या खेलता है, वो क्रिकेट खेलता है, क्लियर यहाँ पे। अब आपको पता है भाई साहब वो क्रिकेट खेलता है, लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है, कौन खेलता है, मोहन खेलता है, यानी वो बंदा खेलता है, आपके लिए इंपॉर्टेंट वो बंदा है। देखिए आप फोकस एक इंसान के ऊपर करते हैं, यार देखिए यार मोहन क्रिकेट खेलता है, यार मोहन समझो यार मोहन को एकदम डफर इंसान था, उससे तो बैट पकड़ा ही नहीं जाता था, ऐसा समझो मोहन तो इतना डफर था उसको पता ही नहीं होता था क्रिकेट, लेकिन आज मोहन क्रिकेट खेलता है। तो क्रिकेट तो आप जानते हो क्रिकेट क्या है, लेकिन आप उस बंदे से हैरान हो कि यार मोहन खेल रहा है, यार कैसे मोहन खेल रहा है यार, उसको तो बैट पकड़ना नहीं आता। तो आपके लिए मेन आइडिया फोकस किसके ऊपर जाएगा, उस बंदे के ऊपर जाएगा, उस सब्जेक्ट के ऊपर जाएगा। ध्यान रखना, सब्जेक्ट फोकस लाता है, सब्जेक्ट के ऊपर आपका मेन आइडिया, सेंट्रल आइडिया जिसके बारे में बात की जा रही है वो चीज होती है। यहां पर आप देखेंगे ना तो इंपॉर्टेंट है, ये सब्जेक्ट है, इसके बारे में बात हो रही है, मोहन क्रिकेट खेलता है, इंपॉर्टेंट ये नहीं है, इंपॉर्टेंट ये है, मोहन क्रिकेट खेलता है। क्लियर यहाँ पे ये चीज समझ में आई। अब क्या होता है, मोहन के बारे में आप जानते हो कि यार मोहन तो खेलता रहता है, मोहन तो खेलता रहता है, लेकिन आपके मोहल्ले में क्रिकेट कोई नहीं खेलता।
लेकिन अब इंपॉर्टेंट किस पे आ जाएगी, इस क्रिकेट के ऊपर। यार क्या खेलता है यार मोहन, क्रिकेट खेलता है यार, वो क्रिकेट खेलता है। तो आपकी फोकस, आपका मेन आइडिया, आपका सेंट्रल आइडिया वो क्रिकेट बन जाएगा। लेकिन उसको आपको सब्जेक्ट बनाना पड़ेगा, सब्जेक्ट बनाना पड़ेगा, तभी वो मेन आइडिया और फोकस आइडिया में आ पाएगा। क्लियर? यहां पर ऑब्जेक्ट बना हुआ था, इसको सब्जेक्ट बनाना है मुझे, इसको सेंट्रल आइडिया में लेके जाना है, इसके बारे में बात करनी है, इसको हाईलाइट करना है। किसको? इस ऑब्जेक्ट को, इस ऑब्जेक्ट को ये हाईलाइट करना है, मेन आइडिया बनाना है, सेंट्रल आइडिया बनाना है, फोकस डालना है, तो इसको सब्जेक्ट बनाना पड़ेगा। और अगर इसको सब्जेक्ट बनाना पड़ेगा तो ये हेल्प करता है पैसिव। समझ में आया? एक्टिव में हम जो देख रहे हैं उसके अंदर तो देखिए, एक्टिव में जो डूअर होता है उसके ऊपर फोकस हो रहा होता है, उसके ऊपर फोकस हो रहा होता है कि भैया ये करने वाला है। लेकिन ऑब्जेक्ट इसके ऊपर होता है कि हमें इस ऑब्जेक्ट के ऊपर भी तो फोकस करवाना होता है ना यार, इस ऑब्जेक्ट के ऊपर फोकस करवाना है, इस ऑब्जेक्ट के ऊपर फोकस कराना है, तो ये हेल्प करता है हमारा पैसिव स्ट्रक्चर। क्लियर हुआ? ओके, अगर हो गया तो अच्छी बात है, नहीं हुआ तो भाई एक काम करेंगे, आपके सामने वीडियो रखी हुई है, आप पीछे जाके फिर से देख सकते हैं। क्या जैसे मैंने कहा ना, अनलिमिटेड व्यूज है, मेरे व्यूज बढ़ जाएंगे, कुछ सब्सक्राइबर भी बढ़ जाएंगे <laughs> तो अपना भी कुछ काम चल जाएगा, अपनी भी मोटिवेशन हो जाएगी, ऐसा समझ लो। क्लियर? यहाँ पे इतनी चीजें क्लियर होती हैं। ओके, अगली कहानी पे आते हैं हम। अगली कहानी क्या है, देखिए मैं कोशिश करूंगा कि एक ही, एक ही वीडियो के अंदर आप लोगों का ये कॉन्सेप्ट क्लियर करा दूं, क्योंकि मैं इसके ऊपर ज्यादा लेंथी नहीं जाना चाहता। मैं कोशिश कर रहा था कि चार वीडियोस जो हैं वो इसके अंदर बनेंगे, लेकिन मैं तीन वीडियोस के अंदर आपको करा देता हूं। आओ जरा, क्योंकि ले, लय बन जाती है ना, वो प्रोसेस टूट जाता है, वो प्रोसेस नहीं टूटने देना चाहता। इसके ऊपर आते हैं, मोहन हैज ब्रोकन, ब्रोकन है यहाँ पे ध्यान, हैज है यहाँ पे ध्यान रखना। Mohan has broken it, verb क्या है, ये रही ब्रोकन, ये रही वर्ब। हैज क्या है यहाँ पे, यहाँ लिख रहा हूं हेल्पिंग वर्ब, तो ये क्या है, मेन वर्ब है, ये मेन वर्ब है। क्लियर। मोहन क्या है, मोहन है यहाँ पे सब्जेक्ट, नाउन है, प्रॉपर है। मोहन ब्रोकन व्हाट, क्या तोड़ा उसने, इट तोड़ा, ये प्रोनाउन है, ये क्या बनेगा, ऑब्जेक्ट बनेगा यहाँ पे। क्लियर। यहाँ पे अब इसका मुझे क्या बनाना है, अब मुझे बनाना है इसका पैसिव, अब मुझे इसका पैसिव बनाना है। जो पहला स्टेप क्या है, पहला स्टेप ये है, जो ऑब्जेक्ट था, जो ऑब्जेक्ट था उसको क्या बना देंगे, उसको सब्जेक्ट बना देंगे, इट। ये बन गया आपके सामने सब्जेक्ट, ये बन गया आपके सामने सब्जेक्ट। और जो एक्टिव में सब्जेक्ट था, जो एक्टिव में सब्जेक्ट था उसको क्या बना देंगे, उसको बना देंगे बाय प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट, बाय मोहन। ये रहा प्रेपोजिशन और ये प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट। क्लियर। यहाँ पे ये चीज होगी। और जो वर्ब थी, क्या करना है अपने को, वर्ब का हमने क्या करना है, बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये वाला स्ट्रक्चर लेके आना है। तो वर्ब की थर्ड फॉर्म रखेंगे यहाँ पे, वर्ब की थर्ड फॉर्म जरा देखो यहाँ पे वर्ब क्या है, ब्रोकन, यही वर्ब की थर्ड फॉर्म है तो यही रख देंगे, सेम टू सेम ब्रोकन, यही रख देंगे हम ब्रोकन। ओके, यहाँ पर वर्ब की थर्ड फॉर्म होगी। अब क्या रखें, स्ट्रक्चर क्या था इसके अंदर, टेंस क्या था, टेंस था ये Present, present perfect, present perfect, present perfect की पहचान ये देखिए, ये रहा हैज हैव, हैज हैव। अभी एक चीज मैं बता देता हूं, देखिए हैज, हैव और हैड, हैज हैव हैड, जब भी ये सेंटेंस में आएंगे एज ए, uh, हेल्पिंग वर्ब, तो इनके बाद क्या आती है, हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, ये ध्यान रखना है इसका, ठीक है। इसको कर लेंगे, अभी बता रहा हूं ना मैं, ये है कि यार देखो एक वीडियो में मैं इतनी सारी चीजें नहीं दे सकता क्योंकि कंफ्यूजन हो जाती है ना, ये भी बताओ वो भी बताओ चीजें, तो वो कंफ्यूजन हो जाती है। मैंने एक आप लोगों के लिए बेस तैयार कर रखे हैं, स्टेप बाय स्टेप मुझे क्या चलना है, कैसे करना है, वो चीजें कर रखी है। तो ऐसा नहीं है कि यहाँ करवा दिया तो करवाऊंगा नहीं, अरे बाकायदा करवाऊंगा इन चीजों का। अभी ये बताया ना कि हैज हैव के बाद क्या आता है, वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है जब ये हेल्पिंग वर्ब होती है, मेन वर्ब भी बनती है ये, उसके बारे में डिस्कस करेंगे कि मेन वर्ब होती है तो ये क्या होता है। आई थिंक मैंने ये चीजें करवा दी हैं कि मेन वर्ब क्या होती है, तो फिर भी अगर नहीं करवाई तो मैं करवाऊंगा, फिर से रिपीट होगा, ऐसा नहीं है। तो हैज हैव हैड आएंगे, जब भी ये हेल्पिंग वर्ब बनेंगे तो क्या बनेंगे, वर्ब की थर्ड फॉर्म इनके बाद आनी ही आनी है। क्लियर। अब यहां पर देखो, it has broken, Mohan has broken it, तो यहां पर भी मुझे प्रेजेंट परफेक्ट चाहिए है, तो यहां पर मैंने बनाया हैज लिख दिया क्योंकि मुझे प्रेजेंट परफेक्ट चाहिए ना। इट है, इट के साथ हैज आता है, सिंगुलर है, इसके साथ सिंगुलर चाहिए मुझे यहाँ पे। ओके, अब आओ जरा, it has broken it, it has broken by Mohan. अगर मैं ये रख दूं, ये तो हेल्पिंग वर्ब होगी, ये मेन वर्ब होगी यहाँ पे। अगर मैं ये रख दूं तो मुझे एक चीज बताओ जरा, क्या ये स्ट्रक्चर, क्या ये सेंटेंस पैसिव में चला गया क्या? सर पैसिव की पहचान तो आपने बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म बता रखी है, तो यहां पर कहां है बी की फॉर्म? हैज तो हेल्पिंग वर्ब होती है, ये बी की फॉर्म तो होती है नहीं, तो कहां है बी की फॉर्म? बी की फॉर्म तो यहां लगानी पड़ेगी ना। अब यहां पर ना मुझे लगता है कि थोड़ा सा मुझे कलर चेंज करना पड़ेगा क्योंकि राइट कर लेते हैं। यहां पर हमें बी की फॉर्म रखनी पड़ेगी। बी की फॉर्म कौन सी रखेंगे जरा आओ, बी की फॉर्म हमारे सामने क्या देखी थी, is am are be, was were, been, being, कौन सी रखें? क्या कभी हैज के साथ, क्या कभी हैज के साथ इज एम आर लगते हुए देखा है? इज एम आर लगते हुए देखा? अरे नहीं देखा, तो इज एम आर का तो सवाल ही नहीं उठता। क्या हैज के साथ आप वॉज वर लगा सकते? अरे सर पागल हो गए हो क्या, इतना तो हमको पता ही है, ये तो आएंगे भी नहीं, तो ये नहीं होगा। और जिनको नहीं पता है तो डोंट वरी, घबराना नहीं है, मैं बैठा हूं करवाने के लिए, ठीक है। इतना समझ लो हैज के साथ इज एम आर तो आएंगे नहीं, वॉज वर आएंगे नहीं, हैज के साथ आएगा ये बैठा बीन, ये वर्ब की थर्ड फॉर्म होता है, ये इसको सेटिस्फाई करने के लिए आएगा क्योंकि मुझे बी की फॉर्म तो यहाँ रखनी ही रखनी है, और ऐसी बी की फॉर्म रखनी है कि देखो ना तो इसका मीनिंग चेंज होना चाहिए और ये वाला स्ट्रक्चर भी बना दे, ये ध्यान रखना है। तो यहां पर मेरे पास एक ही शब्द बचता है, इस हैज के साथ तो मुझे बीन रखना पड़ेगा क्योंकि ये कहेगा कि मेरे लिए वर्ब की थर्ड फॉर्म लेके आओ। अगर आप कहोगे सर वर्ब की थर्ड फॉर्म तो ये रही, मैंने कहा अगर आप इसको वर्ब की थर्ड फॉर्म इसके लिए मान रहे हो तो ये जो है ये तो एक्टिव का एक्टिव में रह गया, पैसिव में तो नहीं गया ना, रीजन यही होता है। तो यहां पर बीन मुझे लगानी पड़ेगी, ये भी हेल्पिंग वर्ब भी होती है, हेल्प करने के लिए आ रही है, इसको जो होता है इसको सेटिस्फाई कर देती है। ये कह रहे हैं ना कि हैज हैव के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आए, तो ये लो भैया हमने हैज हैव के बाद इसकी वर्ब की थर्ड फॉर्म बना दी, और ये जो थी ये वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये पैसिव वाला हमने स्ट्रक्चर बना दिया, बीन हमने रख दिया, बी की फॉर्म ऐसे रखनी थी ताकि हम जो है ये देखिए बी प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म, उसको पैसिव बना सकें। और इसके लिए ये वाला स्ट्रक्चर देखिए जरा, हैज हैव के बाद हमने वर्ब की थर्ड फॉर्म रख दी। देखिए कितना बढ़िया काम कर दिया इस बीन ने, दोनों चीजों को सेटिस्फाई कर दिया, हैज को भी सेटिस्फाई कर दिया, इस ब्रोकन के लिए बी का काम करके इसने पैसिव को भी सेटिस्फाई कर दिया। क्लियर यहाँ पे ये चीजें थी यहाँ। आई होप सो ये सेंटेंस क्लियर हुआ होगा। आओ जरा लास्ट सेंटेंस बचते हैं, Rahul was solving the question. Rahul was solving the question यहां करते हैं, राहुल वॉज सॉल्विंग, सॉल्विंग क्या होगी, हेल्पिंग वर्ब होगी, ओह सॉरी मेन वर्ब होगी, वॉज हेल्पिंग वर्ब होगी। ये सॉल्विंग का काम कर कौन रहा है, राहुल कर रहा है, तो ये क्या बनेगा, सब्जेक्ट बनेगा, नाउन है, प्रॉपर है। सॉल्विंग व्हाट, सॉल्विंग क्वेश्चन, ये क्या बनेंगे, ऑब्जेक्ट बनेंगे, नाउन है, कॉमन है। क्लियर यहाँ पे, यहाँ पर फिर से ये प्रोनाउन है, ध्यान रखना है, ये नाउन है, प्रॉपर है, ये वही है चीज जो मैंने वो लिख चुका ना, वही का वही सेम टू सेम, ध्यान रखना है इस चीज को। ये भी नाउन है, प्रॉपर है, क्योंकि खेल एक पर्टिकुलर खेल का नाम हो गया। अब जरा ये सेंटेंस समझ में आया। अब इसको मुझे पैसिव में लेके जाना है, जरा पैसिव में लेके जाएंगे, जो ऑब्जेक्ट होता है उसको क्या लिख दें, अरे जगह ही नहीं बची, कहाँ लिखें, चलिए यहीं लिखने की, एक मिनट एक मिनट मैं रफ कर रहा हूँ, आपने लिख लिया होगा उम्मीद करते हैं। अच्छा तो मैं ये रफ कर दे रहा हूँ यहाँ पे, ओके, क्योंकि मुझे यहाँ पे लिखना है, ये हटा दे रहा हूँ मैं, ये सारा हटा दे रहा हूँ, ये तो ये सेंटेंस रहने दे रहा हूँ, ये भी हटा दें क्या, हाँ चलिए चलिए ओके। आओ जरा, राहुल वो सॉल्विंग द क्वेश्चन, इसमें जो ऑब्जेक्ट है उसको क्या बना दे, उसको सब्जेक्ट बना दे, द क्वेश्चन, द क्वेश्चन. और जो यहाँ पर सब्जेक्ट था उसको क्या बना दें, बाय प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट बना दें। बाय क्या होगी, प्रेपोजिशन, ये सब्जेक्ट, ये द क्वेश्चन क्या बनेंगे, सब्जेक्ट बनेंगे। ये बाय प्रेपोजिशन लगा दी, बाय प्रेपोजिशन लगा दी, इसके बाद राहुल इसका ऑब्जेक्ट रख देंगे, राहुल क्या बनेगा, प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट बनेगा, नाउन है, प्रॉपर है, नाउन है, कॉमन है। क्लियर यहाँ पे ओके। जो वर्ब है उसको क्या बना दे, वर्ब की थर्ड फॉर्म बना देते हैं, सोल, सोल्ड, सोल्ड, वर्ब की थर्ड फॉर्म ये बना दी, ये वर्ब की थर्ड फॉर्म है। ओके, अब ये स्ट्रक्चर यानी ये टेंस किसमें था, ये था पास्ट, देखिए पास्ट है, इसके साथ आईएनजी लगा हुआ है तो पास्ट कॉन्टिन्यूअस, पास्ट कॉन्टिन्यूअस, तो इसमें भी पास्ट कॉन्टिन्यूअस जाना चाहिए, ध्यान रखना पास्ट कॉन्टिन्यूअस जाना चाहिए। द क्वेश्चन पास्ट में तो पास्ट में चला जाएगा वोज। तो देखिए अब बच्चा यही करेगा, सर ये रही बी की फॉर्म, ये रही वर्ब की थर्ड फॉर्म, सर ये बंद हो गया, सर ये पैसिव में तो बन गया, मैंने कहा बिल्कुल बिल्कुल बन गया पैसिव में, लेकिन यहां पर क्या था, पास्ट कॉन्टिन्यूअस था, ये पास्ट कॉन्टिन्यूअस नहीं है, ये पास्ट सिंपल है। कैसे किया सर, देखो जरा, अगर आप इसको एक्टिव में लेके जाते हो, इसको एक्टिव में लेके जाते हो तो ये एक्टिव पता है क्या है इसका, एक्टिव है Rahul, Rahul sold the questions, Rahul sold the question, ये है, इसका बना हुआ है, द क्वेश्चन वो सोल्ड बाय राहुल, इसका बना हुआ है, इसका नहीं बना हुआ। अगर आप इस पैसिव को एक्टिव बनाते हो तो एक्चुअल में एक्टिव ये निकल के आता है, लेकिन हम बना किसका रहे थे, हम तो इसका बना रहे थे, राहुल वो सॉल्विंग द क्वेश्चन, ये बना रहे थे। तो अब क्या करें, कुछ तो गड़बड़ होगी ना, गड़बड़ क्या होगी, ये आईएनजी, देखो मीनिंग जाना नहीं चाहिए, मीनिंग नहीं जाना चाहिए, आईएनजी तो आईएनजी चाहिए हमें यहाँ पे। अब आईएनजी के लिए देखो जरा, आईएनजी के लिए क्या करें यहाँ पर, मुझे लगता है ये पहचान जाएगा बच्चा, बीइंग लगाएंगे यहाँ, क्लियर यहाँ पे, तो यहाँ क्या लगेगा, Being the question was being solved by Rahul. Clear हुआ यहाँ पे? उम्मीद करता हूं ये चीज आपको अच्छे से क्लियर हो गई होगी। ओके, ये अपना क्लियर होता है। अब यहां पर मैंने आप लोगों का एरर दे रखे हैं, अब एरर आ रहे हैं, इसके बाद तो बहुत बढ़िया एरर कराऊंगा, ये तो बिल्कुल बेसिक है, ऐसा समझो बिल्कुल बेसिक है ये। अभी इसके बाद तो एकदम बढ़िया लेवल का, ये समझाने के बाद ये तो एक तरीके से तैयार कर रहा हूं क्योंकि मुझे इसके ऊपर लेके जाना है, ये इसके ऊपर लेके जाना है तो ये तैयार कर रहा हूं। तो जरा देखो एरर क्या करेंगे, अरे कहां गया ये रहा, this gift sent by Anil. गड़बड़ क्या है जरा देखो, गिफ्ट होगी सब्जेक्ट, दिस इसके ऊपर डेमोन्स्ट्रेट करने वाला एडजेक्टिव, डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव बोलते हैं। सेंट मेन वर्ब होगी, बाय प्रीपोजिशन होती है, प्रीपोजिशन के बाद प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट आते हैं। ये सेंट वर्ब, ये एक्टिव में है पैसिव में, भैया ये सर सेंटेंस जो है, ये स्ट्रक्चर जो है वो एक्टिव में लगा हुआ है, तो एक्टिव में ये सब्जेक्ट कौन होता है, डूअर होता है, ध्यान रखना है, एक्टिव में सब्जेक्ट कौन होता है, डूअर होता है। तो ये सेंट वर्ब का काम करेगा कौन, ये गिफ्ट करेगा। तो इसका सेंटेंस मतलब हुआ ये गिफ्ट भेजा, ये गिफ्ट भेजा, यानी गिफ्ट किसी को भेज सकते हैं। सोचो जरा, गिफ्ट किसी को भेज सकते हैं, यानी भेजने का काम गिफ्ट करेगा। गिफ्ट किसी को भेजा, गिफ्ट किसी चीज को भेज देगा या गिफ्ट को भेजा जाएगा, ऑब्वियसली गिफ्ट को भेजा जाएगा। यानी ये जो सेंट होने का काम इस गिफ्ट के ऊपर होना था, अरे गिफ्ट को भेजा जाएगा, तो ये काम इसके ऊपर होना था। तो स्ट्रक्चर मुझे कैसे चना है, मुझे ये जो सब्जेक्ट है मुझे डूअर चाहिए था, रिसीवर चाहिए था, डूअर थोड़ा ना चाहिए था, तो रिसीवर चाहिए था। तो यहां पर मुझे स्ट्रक्चर क्या लगाना था, पैसिव लगाना था, लगा क्या हुआ, एक्टिव लगा हुआ। तो क्या करेंगे, this gift, this gift was sent by Anil, this gift was sent by Anil. Sir was ही क्यों लगाया, वॉज क्यों लगाया, इज भी तो लगा सकते हैं ना, this gift is sent by, बिल्कुल लगा सकते हैं। अरे इज छोड़ो, हैज भी लगा सकते हो, हैज भी लगा सकते हो, this gift has sent by Anil, ये भी लगा सकते हो। सर ये क्यों नहीं लगाया, जरा देखो यार, इस चीज को समझाता हूं मैं। यहां पर आप ये वर्ब देखेंगे, अगर आपने इसको समझने की कोशिश की हो तो ये वर्ब तो आप एक तरीके से वी टू लोगे। एक बार अभी आपने एक्टिव के तौर पे आप इसको देखो तो ये सेंट जो है वो वर्ब की वी टू, वर्ब की सेकंड फॉर्म मान जाएगी। अब ये जो लिखने वाला था वो उसको क्या लिखना था, ये स्ट्रक्चर जो था वो उसको ये इस गलती से ये पता चल रहा है कि वो इंसान इसको पास्ट में ले जा रहा था, पास्ट की बात थी उसकी। ये सेंट जो है यही बताएगी, वर्ब की सेकंड फॉर्म बता रही है। देखिए हमें एरर कैसे करना है, देखिए इज भी सही है, हैज भी सही है, बिल्कुल सही है, कोई गड़बड़ नहीं है, लेकिन इस वर्ब को हमें पहली नजर में ऐसे ही देखना है कि यहां पर अगर सेंड लिखा होता ना, अगर सेंड लिखा होता तब हम इसको इज सेंड करते, लेकिन ये सेंट वर्ब की सेकंड फॉर्म लगी हुई है तो इसलिए हम इसको वॉज सेंड करेंगे। इस वर्ब से ही हम पता करेंगे कि we to की कहने की कोशिश कर रहा था, वी थ्री की कहने की कोशिश कर रहा था। इतनी चीज क्लियर। देखिए कोई इंसान एरर जो दे रहा है यहाँ पे वो we three तो सीधा लिख के देगा नहीं, इतना समझना, वो we three यहाँ पे लिखेगा नहीं, यहाँ पर वो है वो we to लिखी थी उसने, गड़बड़ यही होगी वो पास्ट बताने की कोशिश कर रहा है, आपको कोई ना कोई हिंट दे के छोड़ेगा, ये हिंट ही तो है, ये पास्ट बता रहा था, ये पास्ट बता रहा था, इसलिए यहाँ पर वॉज सेंट, इसको पास्ट में ही देना पड़ा। अगर वो इसको प्रेजेंट में करता तो यहाँ पे सेंड लिखा होता, S C N D send लिखा होता, तब ये बच्चा समझ आता ये बात तो प्रेजेंट की हो रही है, प्रेजेंट की हो रही है तो इसको is sent करता वो। क्लियर? यहाँ पे ये हिंट मिलेंगे आप लोगों को, टेंशन ना लो, जैसे ये हिंट मिल गया। ओके, आगे आओ जरा अगले सेंटेंस में, समझ में आया ना गड़बड़ क्या है। अगला सेंटेंस में देखो, Sumit was sent this gift, Sumit was sent this gift, Sumit हो गया यहाँ पे, एक मिनट, दिस हो गया, क्या बनेगा यहाँ पे, एडजेक्टिव, डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव, ये होगी हेल्पिंग, ये होगी मेन वर्ब, ये होगी मेन वर्ब, ये होगी हेल्पिंग वर्ब। यहाँ पर जरा देखिए, ये बी की फॉर्म, ये वर्ब की थर्ड फॉर्म, वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये वर्ब की थर्ड फॉर्म आई, ये काम किसके पूरा, क्योंकि पैसिव का स्ट्रक्चर है, बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये पैसिव का स्ट्रक्चर है, और पैसिव में सब्जेक्ट कौन होता है, एक्शन का रिसीवर होता है। तो ये सेंट होने का काम अमित को हो गया, सुमित को हो गया, यानी सुमित को भेज दिया, सुमित को भेजा गया, मतलब सुमित को पैक किया गया और सुमित को गिफ्ट के पास भेज दिया गया। ऐसा था क्या? ऐसा तो नहीं ना, सुमित ने भेजा है गिफ्ट को भैया, इसको डूअर बनाना पड़ेगा हमको, इसको डूअर बनाना पड़ेगा, इसको डूअर बनाना पड़ेगा, तो ये जो हैज है, वॉज है, इसको काटना पड़ेगा, और ये सेंट जो है वर्ब की थर्ड फॉर्म नहीं, यहाँ पर वर्ब की थर्ड सेकंड फॉर्म कहलाएगी, और यहाँ पर ये गिफ्ट जो है इस वर्ब का रिसीवर बन जाएगा। क्लियर यहाँ पे? तो ये गड़बड़ थी, हो गया। अगला स्ट्रक्चर देख लेते हैं, अगला सेंटेंस देख लेते हैं जो एरर है इसके अंदर। That letter, that letter has delivered by the postman. That letter, देखिए जरा, ये होगी मेन वर्ब, ये होगी हेल्पिंग वर्ब, ये होगी लेटर सब्जेक्ट, दैट इसके ऊपर इशारा करने वाला adjective, demonstrative adjective, by preposition, और ये प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट द आर्टिकल होता है। इतनी चीज क्लियर यहाँ पे। अब जरा देखो ये ये जो स्ट्रक्चर है वो किसमें, एक्टिव में या पैसिव में? सर ये एक्टिव के अंदर है, और एक्टिव में सब्जेक्ट होता कौन है? एक्टिव में सब्जेक्ट होता है सब्जेक्ट, ओ, एक्टिव में जो सब्जेक्ट होता है वो होता है एक्शन का डूअर। क्लियर, एक्शन को करने वाला। अब यहाँ देखो लेटर ने डिलीवर कर लिया किसी को क्या, या लेटर को, लेटर को डिलीवर किया गया। देखो जरा, लेटर डिलीवर करेगा किसी चीज को या लेटर को डिलीवर किया जाएगा? अरे सर लेटर को डिलीवर किया जाएगा, तो यानी ये जो एक्शन है, ये जो एक्शन है वो इसके ऊपर होना चाहिए नहीं होना चाहिए? अरे ये जो एक्शन है मुझे इस सब्जेक्ट को इसका रिसीवर बनाना है नहीं बनाना? सर बनाना पड़ेगा, क्योंकि तभी इसके ऊपर एक्शन होगा ना। तो अगर मुझे इस सब्जेक्ट को रिसीवर बनाना है इस एक्शन का, तो मुझे वॉइस कैसी लगानी पड़ेगी? मुझे वॉइस लगानी पड़ेगी सर पैसिव की। तो यहाँ पर क्या लगाना पड़ेगा? हैज बीन, यहाँ क्या लगाना पड़ेगा? हैज बीन, हैज बीन लगाना पड़ेगा। The letter, that letter has been delivered by the postman. Clear यहाँ पे? ओके, यहाँ पर आइए जरा अगले सेंटेंस पे चलिए। अगला सेंटेंस है romantic song is singing by, romantic song is singing by mister Gupta. Romantic, romantic जो इस सॉन्ग को क्वालिफाई करने वाला एडजेक्टिव हो गया। क्लियर, यहाँ पे सॉन्ग यहाँ पे सब्जेक्ट हो गया, इज यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब होगी, सिंगिंग यहाँ पे मेन वर्ब होगी, बाय प्रीपोजिशन होगी, मिस्टर गुप्ता इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो गया। क्लियर यहाँ पे? ओके, अब जरा देखो एक रोमांटिक सॉन्ग किसी चीज को गा सकता है। <laughs> अरे एक्टिव में रखा हुआ है ना, एक्टिव में, क्योंकि यहाँ पे बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म तो है नहीं। देखो बी की फॉर्म तो है लेकिन वर्ब की थर्ड फॉर्म नहीं है, ध्यान रखना। मैं कह रहा हूं कि बी की अकेली फॉर्म से नहीं बनेगा, अकेली वर्ब की थर्ड फॉर्म से पैसिव नहीं बनेगा, इन दोनों के जमा होने से या सम होने से पैसिव बनेगा। एक से काम नहीं चलेगा, दोनों का होना बहुत जरूरी है। तो यहां पर एक है लेकिन ये एक्टिव में है, पैसिव में नहीं है, ध्यान रखना। तो ये इज सिंगिंग, यानी इसका मतलब हुआ रोमांटिक सॉन्ग गा रहा है भैया। एक, एक गाना कैसे कोई चीज, गाना कैसे कोई अपने आप को गा सकता है? गाने को तो गाया जाएगा ना, सिंपल सी बात है। तो यानी सिंगिंग होने का काम इस गाने के ऊपर होगा, थोड़ा ना सॉन्ग कोई गाना गा लेगा, ऐसे तो पॉसिबल तो नहीं है ना। तो ऐसी चीज पॉसिबल नहीं है। सिंगिंग होने का काम मैंने जो लगता है ज्यादा ही गिचपिच गिचपिच कर दिया। तो ये सिंगिंग होने का काम जो है वो इस सॉन्ग के ऊपर होना है। तो यानी इस सॉन्ग को इस एक्शन का रिसीवर बनाना पड़ेगा, इस सॉन्ग को इस एक्शन का रिसीवर बनाना पड़ेगा। तो क्या कर रहे हैं भैया, इसको पैसिव में लेके जाएंगे। पैसिव में ही तो होता है ना सब्जेक्ट, पैसिव में जो होता है वो सब्जेक्ट जो होता है वो एक्शन का रिसीवर होता है, एक्शन का रिसीवर होता है। देखिए जरा यहां पर क्या लिखेंगे फिर हम, इज सिंगिंग है यहाँ पे। मैं एक बार ये, ये सारा एक बार रफ कर देता हूं, मैं ये सारा मैंने रफ कर दिया, क्लियर, ओके। तो ये इज सिंगिंग है तो इसको क्या करेंगे, is being sung, is being sung by mister Gupta, ये करना था हमने, ये थे एरर। उम्मीद करता हूं ये जो सारी चीजें आप लोगों को करवाई हैं मैंने, वो आप लोगों को अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। ओके, अब हमें करना है ये वाले स्ट्रक्चर, इस वाले स्ट्रक्चर को करते हैं। कोशिश करूंगा इस वाले स्ट्रक्चर को आपको टाइम में अच्छे से, ज़्यादा लेंथी ना करूं, फिर वही वीडियो बोरिंग वाली बात आ जाती है कि सर ये ज़्यादा लेंथी हो रही है, इतना इतना कौन पढ़े। या मैं एक काम करता हूँ, बहुत है आज के लिए इतना ही रखते हैं, क्योंकि यार मुझे बच्चे का पता है ना, बच्चा कितनी देर पढ़ पाता है, तो बस इतना ही रख लेते हैं। अगले जो इस वीडियो के बाद अगले ही दिन वीडियो आने वाली है, अगले ही दिन में जब भी ये रिलीज होगी उसके अगले दिन ही वीडियो आप लोगों को मिल जाएगी। ये बहुत बढ़िया है। एक तो आप करूं करिए, मैं आपको घर के लिए दे देता हूं, ये आप घर पे करके देखिए, इनके अंदर एरर है, बहुत बढ़िया एरर है, बहुत कुछ सीखेंगे आप इनके अंदर। अरे टेंस का स्ट्रक्चर सीखेंगे आप इसके अंदर, मोडाल का स्ट्रक्चर सीखेंगे आप इसके अंदर, मतलब कंडीशनल का कंडीशन, मतलब बहुत सारी चीजें सीखने वाले हैं इसके अंदर। तो आपको करना क्या है, ये सेंटेंस ब्रेक करने हैं, एक एक का पार्ट्स ऑफ स्पीच लिखना है। आप कोशिश करिए इसके अंदर, मेरा तो काम करना है, मैं करवाने में करवा दूंगा, लेकिन एक लास्ट आपको कोशिश करनी पड़ेगी ये है क्या, इनके अंदर एरर है, आप कोशिश करिए कि एरर क्या है इसके अंदर। ओके, बाकी मैं आके समझा दूंगा अगली वीडियो के अंदर। तो बस आज के लिए इतना रख लेते हैं क्योंकि ज्यादा लेंथी वीडियो हो रही है। ओके, अगर ये वीडियो पसंद आई है, ये स्ट्रक्चर, ये जो समझाने का तरीका पसंद आया, तो क्या करेंगे भाई, लाइक करेंगे, लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। देखिए मैं सब्सक्राइब करने को इसलिए बोलता हूँ क्योंकि यार मुझे अच्छा लगता है यार, आप लोगों के लिए मेहनत हो रही है तो ऑब्वियसली मेरे लिए भी कुछ हो जाता है ना कि मुझे भी सब्सक्राइब, सब्सक्राइबर मिल रहे हैं, उनसे जुड़ रहा हूँ, आवाज़ वहाँ तक जा रही है, तो ये कैसे पता चलता है, ये इसी से तो पता चलता है ना।
और इस वीडियो से रिलेटेड आपको पीडीएफ चाहिए तो आपको ज्वाइन करना होगा टेलीग्राम का एक टेलीग्राम का एक चैनल या ग्रुप कह लीजिए, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। यू कैन, तुम आप लोगों को वहां पर वो मिल जाएगा, तो आप वहां पे ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, फेसबुक का भी वहां आपको आपको लिंक मिल जाएगा। बहुत सारा मटेरियल आप लोगों को वहां प्रोवाइड करवाया जा रहा है। तो बस आज के लिए इतना ही था। फिर से कह रहा हूं, अगर आप लोगों को ये पसंद आया है तो जेन्युइन देखिए मैं मेहनत कर रहा हूं ना, डेफिनेटली आप लोगों को English Grammar का एक एक बारीक चीज समझाऊंगा, और जिसको नहीं आती है ना English Grammar वो भी समझा कर भेजूंगा। कॉन्सेप्ट वाइज, लॉजिक वाइज, रट्टाफिकेशन नहीं होगी, एक एक लॉजिक। देखिए लॉजिक से चीजें जब समझते हैं ना तो लाइफ लॉन्ग चलती है हमारे साथ, वो हमारे साथ रहती हैं, कंपिटिटिव के तौर पे नहीं, हमारी लाइफ में वो चीज काम आती है, वो चीज करवाऊंगा। ट्रिक नहीं है मेरे पास, मैं पहले ही बोल दे रहा हूँ, ट्रिक नहीं है मेरे पास, कोई भी ट्रिक नहीं है, प्योर कॉन्सेप्ट है। कॉन्सेप्ट से, क्योंकि वो ये ट्रिक क्या होती है यार, कॉन्सेप्ट से बन के आती हैं। जो टीचर आप लोगों को ट्रिक देते हैं वो कॉन्सेप्ट से ही तो निकालते हैं, तो इसलिए बोल देते हैं ट्रिक है। तो मेरे पास ट्रिक व्रिक ऐसी कोई चीज़ नहीं है, मेरे पास कोई शॉर्टकट नहीं है, मेरे पास वो टोटल जो है वो कॉन्सेप्ट है, उसके ऊपर मेहनत है, वही चीज़ मैं करवाऊंगा। क्लियर? तो बस आज के लिए इतना ही। Thank you for watching this video.